Hello everyone, myself Rakhi Methi, assistant professor in chemistry, GDB girls college Kota. हमारा टॉपिक चल रहा है BSc part two paper three unit first thermodynamics first. मैंने आपको लास्ट वाली क्लास में दहन उष्मा के बारे में बताया था। आज दहन उष्मा का प्रायोगिक निर्धारण कैसे किया जाता है उसके बारे में हम बात करेंगे। Experimental determination of heat of combustion. दहन उष्मा के प्रायोगिक निर्धारण के लिए बम कैलोरीमीटर का उपयोग किया जाता है। बम कैलोरीमीटर जो है आपको डायग्राम में दिखाया गया है। इसमें एक आंतरिक कक्ष बी होता है जो कि मजबूत स्टेनलेस स्टील का बना होता है। कक्ष को बंद करने के लिए एक वायुरोधी पेच एस लगा होता है जो कि ऑक्सीजन भरने के लिए पार्श्व नलिका ए को भी बंद करता है। एक प्लेटिनम का छोटा कप सी है जो कि एक छड़ आर द्वारा लटका हुआ है। कप के ऊपर एक प्लेटिनम का तार लगा है जो कि छड़ जी द्वारा जुड़ा है। छड़ आर तथा जी को विद्युत परिपथ से जोड़ सकता है। जिस पदार्थ की दहन उष्मा का निर्धारण करना होता है उसकी ज्ञात मात्रा हम कप में रख देते हैं। आपाश नलिका ए द्वारा बम में 20 से 25 वायुमंडल दाब पर ऑक्सीजन गैस भर दी जाती है। पेच एस को बंद कर दिया जाता है। इस पूरे बम को एक अन्य कैलोरीमीटर डी में रख देते हैं जिसमें जल की ज्ञात मात्रा भरी है। इस कैलोरीमीटर में एक विलोडक तथा एक थर्मामीटर लगा होता है जो कि एक डिग्री के सौवें भाग को माप सकता है। कैलोरीमीटर को पूर्णतः उष्मारोधी बना दिया जाता है ताकि दहन उस रुद्धोष्म स्थिति में हो सके। इसके प्रारंभिक ताप को नोट कर लेते हैं और इसके पश्चात विद्युत धारा प्रवाहित करके प्लेटिनम की तार को गर्म करते हैं। जैसे ही हम विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो जो कप में रखा हुआ पदार्थ था हमारा वो जलने लगता है। ऑक्सीजन की अधिकता के कारण पदार्थ का पूर्ण ऑक्सीकरण हो जाता है। मुक्त हुई उष्मा से बम कैलोरीमीटर और जल का ताप बढ़ता है। स्थिर होने पर अंतिम ताप नोट कर लेते हैं। किसी पदार्थ जिसकी दहन उष्मा ज्ञात हो, सामान्यतः शुद्ध बेंजोइक अम्ल का दहन करके बम कैलोरीमीटर की ऊष्माधायिता ज्ञात की जाती है। इन सबसे स्थिर आयतन पर दहन उष्मा की गणना निम्न प्रकार करते हैं। अब दहन उष्मा की गणना कैसे की जाती है वो देखिए। माना कि बम कैलोरीमीटर की ऊष्माधायिता सी लिए गए पदार्थ का द्रव्यमान W तथा अणुभार m है। यदि T1 और T2 calorimeter और जल के प्रारंभिक व अंतिम ताप हैं तो आगे क्या होगा? बम कैलोरीमीटर द्वारा ग्रहण की गई ऊष्मा वो होगी C into T two minus T one, जो कि यह ऊष्मा W ग्राम अथवा W upon M मोल पदार्थ के दहन से उत्पन्न हुई है।
अतः एक मोल पदार्थ के दहन में उत्पन्न ऊष्मा हो गई C into T two minus T one M upon small W. अतः परिभाषा के अनुसार minus delta E is equal to C into T two minus T one M upon small W. यहाँ डेल्टा ई स्थिर आयतन पर दहन ऊष्मा है। स्थिर दाब पर दहन ऊष्मा का मान निम्न समीकरण द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। Delta H is equal to delta E plus del N G R T. बहुत उत्तम यदि हमें परिणाम प्राप्त करना है तो प्लेटिनम के द्वारा त्वार द्वारा मुक्त हुई ऊष्मा, परिपार्श्विक से प्राप्त ऊष्मा आदि के लिए उचित संशोधन किए जा सकते हैं। दहन एंथैल्पी एक इंपॉर्टेंट है टॉपिक, इसलिए हमने इसको किस तरीके से निर्धारण किया इसके बारे में पढ़ा। अब दहन एंथैल्पी के अनुप्रयोग क्या है। सबसे पहला संभवन ऊष्मा एंथैल्पी की गणना। दहन एंथैल्पी के द्वारा आप संभवन ऊष्मा की गणना कर सकते हैं। कार्बनिक यौगिकों की दहन ऊष्माओं का परिकलन अपेक्षाकृत सरलता से किया जाता है, अतः इसका उपयोग इनकी संभवन ऊष्माओं की गणना करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग संक्रमण ऊष्मा ज्ञात करने में भी करते हैं, जैसे कि मैथेन की दहन ऊष्मा का उपयोग उसकी संभवन ऊष्मा ज्ञात करने के लिए किया जा सकता है यदि कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल की संभवन ऊष्माएं ज्ञात हो। जैसे कि आपका C H four plus two O two है तो C O two plus two H two, तो delta C H is equal to delta H C O two plus two into delta H H two O minus delta H C H four is equal to minus twenty one. तो डेल्टा सी एच फोर यदि आपको कैलकुलेट करना है तो ये हो गया आपका वैल्यू जब आप रखेंगे तो minus one seventy nine point three kilo calorie. Delta H C H four C O two H two O क्रमशः C H four C O two और एच टू की संवहन ऊष्मा है। ऑक्सीजन की संवहन ऊष्मा शून्य मानी गई है। सेकंड, ईंधन की ऊष्मा उत्पादकता निकाल सकते हैं। कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ फ्यूल, किसी पदार्थ की एक ग्राम मात्रा के पूर्ण दहन से जो ऊष्मा उत्पन्न होती है उसे पदार्थ की ऊष्मा उत्पादकता या कैलोरी मान कहते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि कम ईंधन काम में लेने पर भी अधिक ऊष्मा का उत्पादन, यह ईंधन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण मान है। इस प्रकार ऊष्मा उत्पादकता ज्ञात होने से उद्योगों के लिए सस्ता और उचित ईंधन खरीदने में सहायता मिलती है। कोयला, पेट्रोल, केरोसिन आदि ईंधन के श्रेणीकरण ऊष्मा उत्पादकता के आधार पर करते हैं। थर्ड है खाद्य पदार्थों के कैलोरी मान, calorific value of food stuffs. अच्छे स्वास्थ्य के लिए संतुलित भोजन आवश्यक है। जो खाद्य पदार्थ हम खाते हैं वे हमारे शरीर में ऑक्सीकृत होकर ऊर्जा प्रदान करते हैं। अतः विभिन्न खाद्य पदार्थों की दहन ऊष्मा ज्ञात होने से हमें हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करने की क्षमता का ज्ञान होता है। अतः विभिन्न खाद्य पदार्थों के कैलोरी मान ज्ञात होने पर संतुलित भोजन की न्यूनतम आवश्यकता पूरी करने के लिए दैनिक भोजन में उनको सम्मिलित करते हैं।
कार्बनिक यौगिकों की संरचना निर्धारण, determination of structure of organic compound. किसी भी सजातीय श्रेणी के सजातों की दहन ऊष्माओं में एक निश्चित अंतर होता है, अर्थात दहन ऊष्मा एक निश्चित क्रम से घटती है। मैथेन की दहन ऊष्मा minus triple two kilo calorie है व इसके बाद के पैराफिन हाइड्रोकार्बन श्रेणी में दो क्रमागत सदस्यों की दहन ऊष्माओं के मान 15.8 किलो कैलोरी का अंतर होता है और ये 15.8 से घटता चला जाता है। अतः इस सजातीय श्रेणी के किसी सदस्य की दहन ऊष्मा minus triple two minus N kilo calorie होगी, जहां एन सी एच टू समूह की संख्या है, जिन्हें सी एच फोर में जोड़ने से हाइड्रोकार्बन का सूत्र ज्ञात कर सकते हैं और एन का मान ज्ञात कर सकते हैं। इस प्रकार अन्य कार्बनिक सदस्यों की सहायता से हम भिन्न भिन्न परमाणुओं, समूह और बंधन की दहन ऊष्माओं का निर्धारण कर सकते हैं। तीसरी ऊष्मा आती है हमारी उदासीनीकरण ऊष्मा या उदासीनीकरण एंथैल्पी, हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन या heat of enthalpy of neutralisation. अम्ल एवं क्षार की पारस्परिक क्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। एक ग्राम तुल्यांक अम्ल व एक ग्राम तुल्यांक क्षार के तनु विलयनों की परस्पर पूर्ण उदासीनीकरण अभिक्रिया के फलस्वरूप पूर्ण ऊष्मा में हुआ जो परिवर्तन होता है उदासीनीकरण एंथैल्पी या उदासीनीकरण ऊष्मा कहलाता है। जैसे कि HCl और NaOH की उदासीनीकरण ऊष्मा को किस प्रकार बता सकते हैं, HCl plus NaOH, इससे आपका बना NaCl plus H2O। तो डेल्टा H जो न्यूट्रलाइजेशन होगा वो होगा minus thirteen point seven kilo calorie. उदासीनीकरण ऊष्मा का आपके प्रैक्टिकल भी है सेकेंड ईयर में, उसमें हम ये वैल्यूज़ प्रैक्टिकली कैलकुलेट करते हैं। जब 13.65 ग्राम तुल्यांक HCl, gram HCl 40 gram NaOH को उदासीन करता है तो 13.7 किलो कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होती है, जो कि उदासीनीकरण ऊष्मा होती है। हीस के अकॉर्डिंग प्रबल क्षारों की उदासीनीकरण ऊष्मा का मान स्थिर रहता है, यह अम्ल और क्षार की प्रवृत्ति पर निर्भर नहीं करता है। H N O three plus N A O H से N A N O three plus H two बना तो डेल्टा एच न्यूट्रलाइजेशन उसकी 13.7 होगी। इसी तरह एच सी एल और के ओ एच की रिएक्शन के लिए लिखेंगे तो वहाँ भी ये होगा। प्रबल अम्ल तथा प्रबल क्षार की उदासीनीकरण ऊष्मा की स्थिरता को आयनन सिद्धांत द्वारा समझाया जा सकता है। प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार तथा उनके उत्पाद प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं, जिन्हें लगभग पूर्ण आयनिक माना जाता है। ये हमने पढ़ा जब प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के बारे में था। लेकिन यदि अम्ल या क्षार दुर्बल होते हैं तो उदासीनीकरण ऊष्मा का मान 13.7 किलो कैलोरी से कम होता है। जैसे कि एसिटिक एसिड और सोडियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन जब हम कराते हैं तो माइनस थर्टीन पॉइंट टू होता है, लेकिन जब एच सी एल और अमोनियम हाइड्रोक्साइड की कराते हैं तो ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी सेवन होता है। इन अभिक्रियाओं में उदासीनीकरण अभिक्रिया के साथ ही दुर्बल अम्ल या दुर्बल क्षार आयनन भी होता है। कुछ ऊष्मा आयनन की प्रक्रिया में अवशोषित होती है, परिणाम स्वरूप मुक्त हुई ऊष्मा का मान 13.7 किलो कैलोरी से कम होता है। यदि अम्ल और क्षार दोनों ही दुर्बल हैं तो मुक्त हुई ऊष्मा का मान और भी कम होगा, क्योंकि दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार दोनों के आयनन में ऊष्मा अवशोषित होती है।
एसिटिक एसिड और आप अमोनियम हाइड्रोक्साइड के बारे में बात करेंगे तो minus twelve point seven kilo calorie आएगा। नेक्स्ट हमारा आता है आयनन एंथैल्पी या आयनन ऊष्मा, एंथैल्पी ऑफ आयनाइजेशन और हीट ऑफ आयनाइजेशन। उपरोक्त पर्यवेक्षणों के आधार पर यह बताया गया है कि दुर्बल अम्ल तथा दुर्बल क्षार की आयनन ऊष्मा की गणना कर सकते हैं। एक मोल दुर्बल अम्ल या क्षार के पूर्ण आयनन में अवशोषित ऊष्मा को उस अम्ल या क्षार की आयनन एंथैल्पी कहते हैं। आयनन ऊष्मा की गणना जो है इस तरीके से करते हैं। आपको एग्जाम्पल दे रखा है, ठीक है। उदासीनीकरण ऊष्मा का प्रायोगिक निर्धारण। प्रयोग द्वारा उदासीनीकरण एंथैल्पी का मान यदि हमें निकालना है तो उसके लिए हम डेबार फ्लास्क को कैलोरीमीटर के रूप में काम लेते हैं, जिसमें एक विलोडक और एक बेकमान थर्मामीटर लगा होता है। सामान्यतः प्रेक्षणों के लिए डेबार फ्लास्क के स्थान पर थर्मस फ्लास्क भी करते हैं। ऊष्मा का क्षय रोकने के लिए हम इसे फ्लास्क को लकड़ी के डिब्बे में भर देते हैं। उदासीनीकरण ऊष्मा का निर्धारण दो पदों में किया जाता है। सबसे पहला, प्रयुक्त फ्लास्क, थर्मामीटर, विलोडक आदि का जल तुल्यांक ज्ञात करना। फ्लास्क में माना एम वन ग्राम जल जल है जिसका ताप टी वन है। अब फ्लास्क में एम टू ग्राम गर्म जल डालते हैं जिसका ताप टी टू है। दोनों को हिलाकर अंतिम ताप नोट कर लेते हैं। जल तुल्यांक मान लीजिए डब्ल्यू है। ठंडे व जल व फ्लास्क आदि द्वारा ग्रहण की गई ऊष्मा M one T three minus T one plus W T three minus T one है। गर्म जल द्वारा दी गई ऊष्मा M T two minus T three, चूँकि ऊष्मा का क्षय नहीं होता इसलिए ली गई ऊष्मा इज इक्वल टू दी गई ऊष्मा बराबर कर दी, तो आप इसे जल तुल्यांक का फॉर्मूला निकालेंगे W is equal to M two T two minus T three upon T three minus T one minus M one. Second है हमारा उदासीनीकरण एंथैल्पी ज्ञात करना। समान सांद्रता की अम्ल क्षार के विलयन बनाते हैं। अम्ल एवं क्षार के विलयनों के समान आयतन दो अलग अलग बीकरों में लेते हैं, जैसे एच सी एल और एन ए ओ एच का लेना है तो इनके एम मोलर विलयन बनाते हैं। एम एच सी एल का 200 कैलोरीमीटर में और एम एन ए ओ एच विलयन को 200 एम एल एक अन्य बीकर में लेते हैं। माना कि इनके प्रारंभिक ताप टी फोर और टी फाइव है। अब एन ए ओ एच को संपूर्ण विलयन को तेजी से कैलोरीमीटर रखे में एच सी एल विलयन में डाल देते हैं। हिलाते हुए 30 सेकंड बाद ताप नोट करते हैं, वो कि जो कि टी सिक्स है। तो मिश्रण का प्रारंभिक ताप T four plus T five upon two. Calorimeter तथा अंतर्निहित वस्तुओं द्वारा ग्रहण की गई ऊष्मा Q is equal to two hundred plus two hundred T six minus T four plus T five upon two plus W T six minus T four plus T five upon two या Q is equal to four hundred plus W T six minus T four plus T five upon two. चूँकि यह ऊष्मा Q is equal to two hundred M L M S C L two hundred M L M N A H तथा अर्थात one by five gram mole S C L तथा one by five gram mole N A H के उदासीनीकरण से प्राप्त हुई है। तो एम एक ग्राम मोल एस एस सी एल और एक ग्राम मोल एन ए एच के उदासीनीकरण से प्राप्त ऊष्मा फाइव क्यू होगी। तो delta H neutralization is equal to five Q, तो delta H neutralization five four hundred plus W T six minus T four plus T five upon two. इस तरीके से आप उदासीनीकरण ऊष्मा का निर्धारण कर सकते हैं।